Hi guys, this is electrical inception Guru और आज हम जानने वाले हैं जो सबस्टेशन में जो Earth Pit का इस्तेमाल किया जाता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, अपने क्रेन में जो है दो Earth Pit को जो है अभी इंस्टॉल किया जा रहा है अपने आइसोलेटर के नीचे में। तो उस Earth Pit को जो है कि कौन से मटेरियल से बनाया जाता है, इसको किस प्रकार से इसको अटैच किया जाता है, हम उसके बारे में जानने वाले हैं और इसको कहाँ पर फिक्स किया जाता है और इसके कारण क्या है इसको फिक्स करने के, तो वो हम इसके बारे में जानने वाले हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर अपना Earth Pit आप देख पा रहे होंगे किस प्रकार से जो है बहुत सारे लोहे जो स्टील होते हैं उसको जो है वेल्डिंग करके, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि यहाँ किस प्रकार से जो है इसको वेल्डिंग किया गया है। यहाँ पर ये वेल्डिंग का कार्य यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो यहाँ पर जो है वेल्डिंग करके जो है अपने Earth Pit को जो है अटैच किया गया है। उसके बाद जो है इसको इस गड्ढे में, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये अपना आइसोलेटर का जो स्टैंड है, इसको आने वाले वक्त में जो है इसमें आइसोलेटर का सेटअप किया जाएगा। तो यहाँ पर इसको जो है अभी इंस्टॉल किया जाना बचा है। और यहाँ पर जो आप अर्थिंग प्लेट देख पा रहे होंगे दो ठो, तो इससे जो है इसको वेल्डिंग करके अटैच किया जाएगा, जिससे किसी प्रकार का जो लीकेज करंट या फिर किसी प्रकार का जो इंडक्शन आता है वो जो है डायरेक्ट जो है अर्थ में फिट हो जाएगा। ठीक है आपको तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था, इसको जो है यहाँ फिक्स किया जाता है और यहाँ पर इस वेल्डिंग जो प्रोसेस किया जा रहा है उसके ज़रिए इसको जो कारण समझिए इसको क्यों लगाया गया है। ठीक है, तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये अपना जो आइसोलेटर है यहाँ पर इसको इंस्टॉल किया जा चुका है। अभी यहाँ पर जो है आइसोलेटर को इंस्टॉल करना बचा है और उसके जस्ट नीचे में लगाया जा रहा है आपका Earth Pit. ठीक है, तो ये वहाँ पर जैसे लगेगा वहाँ पर भी ऐसा ही लगा हुआ है। तो इसको उसको क्यों लगाया गया है, जैसे ही उस Earth Pit को लगाएंगे उसके ऊपर जो है मिट्टी ढक दिया जाएगा, उसके बाद जो है गिट्टी की परत चढ़ा दी जाएगी। और ये जो अर्थिंग है जो आपके इससे कनेक्टेड है, आपके इस बॉक्स से कनेक्टेड है, आपके आइसोलेटर के बॉक्स से, वो अर्थिंग भी जो है उसी से Earth Pit से आपके कनेक्टेड रहेगा। तो अपन क्या करेंगे, जब भी इसमें जो है अपन वर्क करेंगे, किसी प्रकार का ऑपरेशन करेंगे, तो अगर बाई चांस किसी प्रकार का जो इंडक्शन है वो इस इक्विपमेंट्स में आता है, इस इक्विपमेंट में आता है, ठीक है, और हम उसको टच करते हैं, चूँकि हम इसके नीचे खड़े रहेंगे, यहाँ पर अपन खड़े रहेंगे, इसको वर्क करते समय यहाँ पर खड़े रहेंगे या फिर यहाँ पर खड़े रहेंगे अपन, ठीक है। और अगर हम इसमें वर्क कर रहे हैं, चूँकि हम जानते हैं कि इसके नीचे जो है अपना Earth Pit का जो है लगाया हुआ है, जो पूरा इस एरिया को कवर करता है, यहाँ पर जिसका जो गोल एरिया है उसको पूरा कवर करता है, मतलब जहाँ पर हम खड़े हैं वहाँ पर उसके नीचे जस्ट जो है Earth Pit लगाया गया है। तो अपन जब इसको ऑपरेशन करेंगे इसमें और इसमें किसी प्रकार का इंडक्शन आता है, तो वो जो है हमारे जरिए जो है अपन जो इंडक्शन है वो सीधे ग्राउंड हो जाएगा, उससे क्या है हमको किसी प्रकार का क्षति नहीं पहुंचेगा। तो इस अपना प्रोटेक्शन पर्पस से जो है अपना जो Earth Pit है उसको लगाया जाता है।